हलो फ्रेंट नमस्ते आज मैं आप लोग को दिखाने वाला हूं एक लकडी से बना हुआ सेल्फ जिसको मैंने घर पे खुदी बनाया है तो इसको बनाने के लिए कुछ हजार चाहिए होते हैं अगर आपके पास हजार नहीं है तो इसको जहां पर लकडी का काम होता है वहां से बना सकते हैं और इसमें अपने जो भी हाउस प्लांट इंडोर प्लांट से उनको आप रख सकते हैं और अपने घर को डेकुलेट कर सकते हैं तो मैंने मेरे पास कुछ लकडी बचे हुए थे तो मैंने उस लकडी को यूज किया है और इस रेक को बनाया है यह यह दो फिट लंबा है और एक फिट चोड़ा है जिस पे मैंने यह अपने इंडोर प्लांट्स को रखा हुआ है दोस्तों बहुत ही खुबसूरत रहे के इस पे अभी पेंटिंग बाकी है पेंटिंग करने के बाद से यह और भी अच्छा दीखेगा तो अभी मैंने उत्सुक्ता में बस इ से और रख दिया और इसका वीडियो बनाया दोस्तों इसमें मैंने सिंगोनियम के प्लांट्स रखे हैं और इसके साथ ही मैंने जो मनी प्लांट है रखा है जो चार-चार इंच के पॉट में है और कि इसके साथ इसनेग प्लांट के साथ में नहीं नहीं प्लांटर में वह है और कुछ बैंबु प्लांट है पक्राद है और पीस ले लिये दोस्ते देखिये यह हमारा जो है मनी प्लांट है मनी प्लांट चारe इंज के इंग्वोणियम का प्लांट है जो चैरींज के पोंड में ग्रोए किया गया है ले जो हमारे दूसरे पोड़े हैं उनकी ईचे सती है यह जो है कि यह planter वन्हें ने घर बनाए है कपड़र Semen time से बनाया हुआ यह planter है तो इसको मैंने 2 प्लांट के समय मनीप लगाया है रहा है अब बहुत अच्छी ग्रोफ था जैसे यह लगबक चारींज का ही जिसको मैंने चार इंच के प्लास्टिक पॉट पे ही इसको बनाया था और बहुत ही खुबसूरत लग रहा है और इसके साथ ही दोस्तों यह है बैंबू प्लांट जिसको मैंने पानी में ग्रो किया है पानी में कुछ ग्रेवल्स डालके और इसको इसको इसकी भी ग्रोत पीस लेली लगाया है, पीस लेली तो घर में रखने के लिए बहुत अच्छा पौदा है, जो बहुत कम लाइट में भी बहुत अच्छा ब्रोथ करता है, तो दोस्तों यही आप लोगों को देखाना था, थैंक्स फर वचिंग, बाइ, हैपी गाडनिंग, ज्या geçुआ, बॉट कर क लतोवों को दोस्तों उसे लाइब बहुत करें? झाल्ई सवयोडया है, Над्यू we लाई बहुत कह वो दोस्तों प्सम थे लाईखा ह। बहुत कि लाई बहुत में बहुत को देखा है झाल झाल